हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ankit lecture two पर। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे समाकलन के सूत्र। इससे पहले वाले वीडियो में हमने पढ़ा अवकलन के सूत्र और उनका हमने डिटेल से अध्ययन किया। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे समाकलन के सूत्र। देखिए समाकलन क्या होता है, अवकलन की जस्ट उल्टी प्रक्रिया ही समाकलन कहलाती है। तो इसका मतलब जो हमने अवकलन के सूत्र पढ़े थे उससे जस्ट उल्टा ही समाकलन के समाकलन के सूत्र मिलेंगे। जो हमें most इंपॉर्टेंट जो जो फॉर्मूले हैं आज हम उनका अध्ययन करेंगे, जो आपको हर हर जो समाकलन के जो क्वेश्चन करते हैं आप उनके अंदर हल करने में आपको मदद मिलेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए देखिए वन है, देखिए वहाँ पर तो x का यदि हम अवकलन करते हैं तो वन आता है, तो यहाँ पे जस्ट उल्टी प्रक्रिया है। यदि हम वन का समाकलन करते हैं तो उसका उसका समाकलन क्या आता है, x आ जाता है। अर्थात वन का समाकलन क्या हो जाएगा, x के रिस्पेक्ट में, dx के रिस्पेक्ट में x आ जाएगा। देखिए जस्ट उल्टी प्रक्रिया वहाँ हमने करते थे। देखिए वहाँ पे हमने क्या किया था कि x का x का करते थे dx के रिस्पेक्ट में और x का किया था तो वन आया था। यदि आपने पहले वाली वीडियो नहीं देखी है तो देख ले, तभी आपको ये समझ में आ सकेगा। ठीक है, तो देखिए देखिए वन का dx के रिस्पेक्ट में समाकलन हो जाएगा x। इसी प्रकार देखिए x की पावर n का dx के रिस्पेक्ट में समाकलन करना है। देखिए अवकलन की जस्ट उल्टी प्रक्रिया है। यदि आप अवकलन के सभी 10 से या 12 फॉर्मूले जो मेन मेन है उन्हें याद कर लेते हैं तो आप को समाकलन के सूत्र खुद ब खुद याद हो जाएगी, क्योंकि उनको जस्ट उल्टी प्रक्रिया ही समाकलन है। तो देखिए हम वहाँ पे क्या करते थे, x की पावर n का समाकलन करना है तो देखिए x की पावर n तो सेम रहेगा। वहाँ पे क्या करते थे हम, n power आगे आ जाती है और एक पावर कम हो जाती थी। यहाँ पे देखिए पावर आगे भी नहीं आएगी और एक पावर कम होती थी, यहाँ पे एक पावर ज़्यादा होगी। जो पावर आगे इंटू में आती थी वो अब जो पावर है वो डिवाइड में आ जाएगी, अर्थात n प्लस वन। तो इसका इसका समाकलन क्या हो जाएगा, x की power n plus one upon n plus one. इसी प्रकार one one upon x d x का समाकलन क्या होता है, log x होता है, log x। ठीक है, log x हो जाएगा। वहाँ हमने log x का डेरिवेटिव करते थे तो इसका अवकलन क्या मिलता था हमें, log x का डेरिवेटिव हमें वन अपॉन एक्स प्राप्त होता था, तो वन अपॉन एक्स का समाकलन क्या होगा, log x होगा। ओके, इस प्रकार देखिए ई एक्स का समाकलन क्या होगा, ई एक्स का समाकलन ई एक्स ही होगा। और एक बात और ध्यान में रखिए, ये समाकलन है वो अनिश्चित समाकलन है, यहाँ पे कोई लिमिट नहीं दी गई है, अर्थात एक कांस्टेंट भी आएगा, अर्थात प्लस सी प्लस सी, क्योंकि कांस्टेंट की वैल्यू हमें पता ज्ञात नहीं है, क्योंकि एक इसमें कोई लिमिट नहीं दी गई है हमें, ये एक अनिश्चित समाकलन है तो प्लस सी भी आएगा। इसी प्रकार यदि साइन एक्स डी एक्स का समाकलन पूछा जाए तो देखिए साइन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता था, कोस एक्स होता था, तो साइन एक्स का समाकलन क्या होगा, कोस एक्स तो होगा, उल्टी प्रक्रिया है तो माइनस आ जाएगा। ओके, साइन एक्स का समाकलन क्या होता है, माइनस कोस एक्स होता है। और ए एक्स का, ए एक्स का समाकलन क्या होता है, वहाँ पे हमने पढ़ा था ए एक्स का समाकलन होता है a x, a x log e होता है। यहाँ पे देखिए यदि समाकलन पढ़ें ए एक्स का तो देखिए ए एक्स का समाकलन क्या होता है, ए एक्स, वहाँ पे देखिए ए एक्स लॉग ई होता था, लॉग ई इंटू में आता था, यहाँ पे क्या आएगा, डिवाइड में आ जाएगा लॉग ई ए और प्लस में कांस्टेंट सी आ जाएगा। ठीक है, इसी प्रकार कोस एक्स का डेरिवेटिव वहाँ पे माइनस साइन एक्स होता था तो कोस एक्स का समाकलन यहाँ पे जस्ट उल्टी प्रक्रिया है तो कोस एक्स का समाकलन क्या हो जाएगा, साइन एक्स, वो भी प्लस का। ठीक है, याद रखना यदि समाकलन पूछे कोस एक्स का तो साइन एक्स होता है, यदि कोस एक्स का डेरिवेटिव पूछे तो माइनस साइन एक्स होता है। ये बातें ध्यान रखने योग्य है। यहाँ पे आपके क्वेश्चन है वो गलत होने के चांस बढ़ जाते हैं, इसलिए आप इनकी ध्यान, इन ध्यान में रखना। ठीक है, sec square, sec square x का समाकलन क्या होता है, देखिए आपको कुछ पता नहीं है, आप इसका यदि आप डेरिवेटिव जानते हैं, देखिए हमें पता है कि टेन, टेन, टेन एक्स का डी बाई डी एक्स करते हैं तो क्या आता है, तो टेन एक्स का हमें हम जानते हैं सेक स्क्वायर एक्स आता है। तो यदि हम देखिए हमने कहा उल्टी प्रक्रिया है तो सेक एक्स स्क्वायर एक्स का, सेक स्क्वायर एक्स का हम समाकलन करते हैं तो क्या आना चाहिए, टेन एक्स आता है। तो उसी प्रकार यदि सेक स्क्वायर एक्स का समाकलन करें तो उसका आंसर क्या आ जाएगा, टेन एक्स प्लस में सी कांस्टेंट। देखिए कितना आसान है, यदि आप डेरिवेटिव के फार्मूले याद रख लेते हैं तो समाकलन के फार्मूले याद रखना वेरी वेरी इजी है। ठीक है, इसी प्रकार देखिए cosec square x d x के formula, cosec square x d x का क्या होता है, minus cot x plus c. ठीक है, इसी प्रकार देखिए सेक एक्स टेन एक्स किसका फार्मूला होता है, sec x tan x, sec x का होता है सेक एक्स प्लस सी। देखिए हमने देखा था डी बाई डी एक्स, यदि सेक एक्स का डेरिवेटिव देखते हैं तो क्या आता है, सेक एक्स और टेन, तो सेक एक्स टेन एक्स का समाकलन करते हैं तो आंसर क्या आएगा, सेक एक्स आएगा, यही है सेक एक्स। देखिए कितना आसान है, यदि आप इनको समझ के याद करेंगे तो याद करना बहुत आसान होगा। ठीक है, तो अब देखिए कोसेक एक्स और कोट एक्स का, कोसेक एक्स और कोट एक्स का समाकलन क्या होता है, कोट, कोसेक एक्स और को, कोसेक एक्स और कोट एक्स का समाकलन होता है कोसेक x plus c. इसी प्रकार देखिएगा फार्मूला नंबर बारह की, फार्मूला नंबर बारह one upon upon one minus x square का, one upon one minus x square का अंडर रूट का फार्मूला क्या होता है? वो फार्मूला होता है sine inverse, sine inverse x plus में सी कांस्टेंट राशि है क्योंकि ये अनिश्चित समाकलन है। इसी प्रकार यदि समाकलन पूछे जाए one upon one plus x square का तो इसका क्या हो जाएगा? टेन इनवर्स। देखिए आपने ये फार्मूलों को देख के पता लगा लिया होगा कि कल हमने जो फार्मूले पढ़े हैं जस्ट उनकी जस्ट उनके विपरीत है वो फार्मूले हैं। यदि हम अवकलन के समा, अवकलन के सभी फार्मूले याद कर लेते हैं तो हमें समाकलन के फार्मूले याद कर रखना वेरी वेरी इजी हो जाएगा। तो मैं आपसे ये एडवाइस देना चाहूँगा कि आप अवकलन के सूत्र अच्छे से याद कर ले लेवें और जस्ट उल्ट की उल, जस्ट उनकी उल्टी प्रक्रिया अपनाकर समाकलन के सूत्र आप निकाल सकते हैं। तो आप अवकलन के सूत्र अच्छे से याद कर लेवें और अपनी पढ़ाई को जारी रखिए और अच्छे मार्क्स प्राप्त करें। मैं आपके शुभ भविष्य की कामना करता हूँ। यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो और आपको कुछ इस वीडियो से सीखने को मिला हो तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करना। यदि चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। हम मिलते हैं नए वीडियो में कुछ नया लेकर, तब तक के लिए बाय बाय।